नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक तो दे चैनल दे रेल यात्री आज के वीडियो में मैं आपको ट्रेन नमबर 12436 आनन्द भीहार टेमिनल जैनगर गरीब रथ एक्सप्रेस के बारे में जानकारी दूंगा इस वीडियो में मैंने इस ट्रेन के रूट ये ट्रेन कब चलती है कौन कौन से स्टेशनों पर रुखती है कितनी देर रुखती है इस ट्रेन में आपको कौन कौन सी सुविधाई मिल जाएंगी इस प्रकार की सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे योट्यूब चैनल दरेल यातरी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नए और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन्स आप तक आते रहें तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको ट्रेन नमबर 12436 आनंद विहार टैमिनल जैनगर गरीब रथ एक्सप्रेस के बारे में जानकारी देता हूँ ये ट्रेन दिल्ली के आनंद विहार टैमिनल से विहार के जैनगर तक चलती है ये ट्रेन हाफ़ते में दो दिन हर मंगलवार और शनिवार को आनंद विहार टैमिनल से दिन में 4 बच कर 55 मिनट पर चलती है इस ट्रेन को अनंद विहार ट्रेमिनल से जैनगर तक के 1252 किलोमेटर के डिस्टेंस को पूरा करने में 20 घंटे 40 मिनट का समय लगता है इस पूरी जर्नी में ये ट्रेन 20 स्टेशनों या होल्टों पर उखते हुए जैनगर पहुंसती है और इस ट्रेन के एवरेट स्पीड 61 किलोमेटर प्रती घंटे की होती है अब मैं आपको इस ट्रेन की केटरिंग या फिर खान पान से समन्धी जानकारी देता हूँ इस ट्रेन में पेंट्री कार नहीं होती है लेकिन इस ट्रेन में आपको ऑन बोर्ड केटरिंग और ई केटरिंग की सुविधा मिल जाएगी इस ट्रेन में आपको दोनो टाइप के ततकाल प्रेमियम ततकाल और ततकाल की भी सुविधा मिल जाएगी अब मैं आपको इस ट्रेन के लोको मोटिव के बारे में जानकारी देता हूँ ये ट्रेन दोनों टाइप के लोको मोटिव इलेक्रिक लोको मोटिव और डीजल लोको मोटिव से चलती है आनंद विहार टेमिनल से जैनगर तक ये ट्रेन आनंद विहार टेमिनल से बरावनी जैंक्शन तक इलेक्रिक लोक मोटिव से चलती है अब मैं आपको इस train के रेक composition या फिर coach composition के बारे में जानकारी देता हूँ इस train में 18 थरड़े सी class वाले coach इस train के रेक composition में होते हैं और किसी भी दूसी शेनी का कोई भी coach इस train के रेक composition में नहीं होता दोस्तों मैंने इस train के रेक composition वाला पुरा layout अपने वीडियो के description में बनाया हुआ है आप वहाँ से भी देख सकते हो की इस train के रेक composition में coach इसकी position क्या होती है ये train आनद विहार terminal से चूटने के आदे घंटे पहले आनद विहार कि ये train कौन से रूट से होकर जैन अगर पहुंचती है और इस train को कौन कौन से station या halt पर उखना होता है इस train के पूरी journey में जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बता दिया था ये गरीब्रत एक्सप्रेस आनद विहार terminal से हर मंगलवार और शनिवार को दिन में 4 बचकर 55 मिनट पर चलती है इस train का पहला होल्ट अलिगर जैंक्षन यहाँ पर train शाम 6 बचकर 21 मिनट पर पहुंचती है और 6 बचकर 23 मिनट पर train यहाँ से चलती है यहाँ पर train 2 मिनट रुखती है इस train का दूसरा halt कानपुर सेंट्रल यहांपर train राद 10 बच कर 10 मिनट पर पहुंचती है और 10 बच कर 15 बच कर ट्रेन यहां से चलती है यहांपर train पांच मिनट रुखती है इस ट्रेन का तीसरा होल्ट इलहाबाद जेंक्शन यहाँ पर ट्रेन राद 12 बचकर 14 मिनट पर पहुंचती है और 12 बचकर 16 मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुखती है इस ट्रेन का पांचमा होल्ट गहमर यहाँ पर ट्रेन राद 3 बचकर 23 से चलती है यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुखती है इस ट्रेन का छटा होल्ट बकसर यहाँ पर ट्रेन राद तीन बच कर तिरालिस मिनट पर पहुंचती है और तीन बच कर पैतालिस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुखती है इस ट्रेन का सा बचकर 19 मिनट पर पहुंसती है और 4 बचकर 21 मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 10 वा हॉल्ट दानापूर यहाँ पर ट्रेन सुबा 5 बच कर 17 मिनट पर पहुंचती है और 5 बच कर 19 मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है यहाँ पर ट्रेन 2 मिनट रुखती है इस ट्रेन का 11 वा हॉल्ट पतना जैंक्शन यहाँ पर ट्रेन सुबा 5 बच कर 35 मिनट पर पहुंचती है और 5 बचकर 45 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 10 मिनट रुखती है इस ट्रेन का बारवां होल्ट बक्तियारपुर जेंक्शन यहां पर ट्रेन सुबद 6 बचकर 27 मिनट पर पहुंचती है और 6 बचकर 39 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यह यहां पर ट्रेन दो मिनट रुखती है, इस ट्रेन का तेरवा हॉल्ट मुकामा, यहां पर ट्रेन सुबा साथ बचकर चार मिनट पर पहुंचती है, और साथ बचकर शे मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है, यहां पर ट्रेन दो मिनट रुखती है, इस ट्रेन का चौदवा हॉल समझती पूर्जैंक्शन यहाँ पर ट्रेन सुबह 10 बचकर 28 मिनट पर पहुंचती है और 10 बचकर 33 मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है यहाँ पर ट्रेन 5 मिनट रुखती है इस ट्रेन का स्तोलमा हॉल्ट हाया घाट यहाँ पर ट्रेन सुबह 10 बचकर 56 मिनट पर पहुंचती ह और 10 बचकर 58 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 2 मिनट रुखती है इस ट्रेन का सतर्मा होल्ट लहर या सराय यहां पर ट्रेन दिन में 11 बचकर 15 मिनट पर पहुंचती है और 11 बचकर 18 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 3 मिनट रुखती है इ यहां पर ट्रेन दोपैर 12 बचकर 8 मिनट पर पहुंचती है और 12 बचकर 10 मिनट पर ट्रेन यहां से चलती है यहां पर ट्रेन 2 मिनट रुखती है इस ट्रेन का 20 हॉल्ट मदूबनी यहां पर ट्रेन दोपैर 12 बचकर 26 मिनट पर पहुंचती है और 12 बचकर 29 मिनट पर ट्रेन यह विहायर टेमिनल से जैनगर तक के किराया है 980 रुपए, थर्ड इसी क्लास, इस ट्रेन का किराया कभी भी चेंज हो सकता है, लेटेस्ट किराय के लिए आप इंडियन रेल्वेस के रिजर्विशन काउंटर या फिर इंडियन रेल्वेस का ओफिशल वेबसाइट आयर सिटी स से आप चेक कर सकते हो कि आपका किराया क्या होगा, जिस भी स्ट्रेक्शन से आप इस ट्रेन में सफर करना चाहते हो, दोस्तों, अगर आपका इस वीडियो से सम्मंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रशन है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया, तो लाइक कर दिजेगा, कमेंट ज़रूर करेगा कि वीडियो कैसा था, और फ्रेंस थैंक्स पर वाचिंग दे रेल यातरी चैनल और कीप सपोर्टिंग अवाँ